राधे राधे मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Y नाम के जातक एवं N नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन, इन दोनों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। दोस्तों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि Y नाम के जातक एवं N नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। दोस्तों, इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं एवं इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा ऊर्जावान एवं दिल के अच्छे होते हैं, लेकिन इन लोगों के भीतर ईर्ष्या की भावना बहुत ज़्यादा होती है एवं इस कारण से कभी-कभी इन दोनों को अपने आपसी जीवन में कुछ परेशानी का सामना करना होता है। एवं इस नाम के दोनों जातक हमेशा अपने जीवन साथी पर हावी होने का प्रयास बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन अगर इस नाम के जातक शादी करते हैं तो इन दोनों को अपने भीतर से हावी होने की इच्छा को दूर करना होगा। मित्रों, इस नाम के जातक प्रेमी व्यवहार वाले होते हैं एवं इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा कामुक एवं भावुक होते हैं। इस नाम के लोगों के लिए शारीरिक संबंध बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है एवं इस नाम के जातक अपने अंतरंग संबंधों को बहुत ज़्यादा गंभीरता से लेते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक अपने पार्टनर को चुनने में, अपने जीवन साथी को चुनने में बहुत ज़्यादा सावधानी बरतने का प्रयास करते हैं। इस नाम के जातक अपने जीवन साथी में बुद्धिमानी एवं सच्चाई को सबसे पहले ढूंढते हैं, क्योंकि इस नाम के जातक कभी भी किसी भी व्यक्ति को धोखा देना या झूठ बोलना पसंद नहीं करते हैं। इस नाम के लोगों को झूठ से बहुत ज़्यादा नफरत होता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक जल तत्व वाले होते हैं एवं जल तत्व होने के कारण इन दोनों के बीच में अनुकूलता बहुत ज़्यादा होती है एवं इस नाम के जातक अपने दाम्पत्य जीवन में सुरक्षा का महत्व बहुत ज़्यादा करते हैं। मित्रों, Y नाम के जातक एवं N नाम के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम।